असलाम लेकुम विवर्स क्या हाल है उमीद है अब सब अच्छो होंगे वेल्क बैक टू माइच चैनल सब कर बारा अब्यू लवल बहुत बहुत मुबारक हो इन मलाद नभी की जिशने मलाद नभी की तियारी हो रही है मैंने का मैं तो घीर बना रही हूं पाइनेपल घीर आ पर आई बटन नजर आ रहा हो गदर मेरी प्रादी वीडियो की प्ले लिस्ट है तो जरूर देखिगा है लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा तो आज मैं बना रही हूं पाइनेपल खीर मैं तो इद मुलाद नभी बही यही बना के सब को बांटती हूं हुतम अगर आपको पसांद आई हो तो आप भी बनाई गए इसमें मैंने एक टिन पैर नेपल के लिए है यह मैंने दो लिटर ढाई लिटर अलपर का दूद लिए है एक लिटर दूसा साधा को वाला जो फ्रेश मिलक होता है वो यूस कर ले और एक आदा पाउ मैंने चावल दिय आदे चावलों को मैं इसमें ग्रेंड करों गया जैसे फिर्दि में डालते है और आदे को एसे डालूंगी ठीक है एक पाऊ मैंने चीनी ली इसमें और कुछ गार्निशिंग के लिए बढ़ आम सबसलाची पीच में डालेंगे इसमें कोकॉनट एक प्याली मैंने मैं ने बड़तर नी इस्तेमाल करती हुए जब कुछ नहीं है। मुझे बहुत हुश्य होती है। मुझे दूसरी एदू कितनी हुश्य नहीं देए। इसकी इतनी हुश्य होती है। मैं बना के हतम शदम दिलाग और पिर ने कपड़े पहन के इद की तरह त्यार होगे। मैं इद पर कभी भी त्यार नहीं। पच्पन में होते थे सब। लेकिन अब भड़े होगे जब से तो मैं सिरफ एद मलादनभी पर त्यार होगे। तो फिर सारे मुहले में स्ट्रीट में बांट के आती हूं। और एक कड़ाई मैंने यह ली थी सोनिक्स की जो मैंने आपको चाइना मार्केट से बताया था मैं शौपिंग किया। और एक कड़ाई यह ली थी जिसमें कुकिंग करती हूं। फिर खीर बना के तो फिर मैं इन जो बटी के प्याले हैं। आप में की को पता होगा। इसमें मैं डालके पांट्य। ठूटिया भी बनाती हूं। पिछले साल मैं थूटिया बनाई थी यहां से मिली नहीं। तो पीछे में पंजाब जाती हूं। तो इस दफ़ा मुझे यादी ने रही। यहां से मुझे यह बड़ी मुझे से मिली हैं। तो मैंने इनको पानी में बगो के रखते हैं। ताकि इसकी जो सारी मटी वगारा ना वह साफ होगे। और यह इसमें पानी जब होगे। ताकि इसमें खीर खीर आप जो ठेस्ट हराब नहीं। इतने अच्छी इसमें मज़ेदार खीर लगते हैं। और अच्छा मटी का टेस्ट हुष्भू से और अच्छी मज़ेगी हो जाती है। चले जी अब रैसीपी स्टार्ट करते हूं और आपको बताती हूं। यह जी मैंने सारा दूद इसमें डाल दी है। यह रात का टाई में तो शैडव आएगा इसमें। मैं कुछ नहीं कर सकती है। और अब पहले दूद को बॉल आएगा। फिर मैं चावल पीसती हूं। चावल डालेंगे। सबस लाइची में थोड़ा सा इसमें कूट के तो डालती हूं। इससे फ्लेवर अच्छा आता है। ठीक है। यह लाइची में कूट के डाल दी है। अब इसको एक बॉल आने देती है। तब तक मैं चावल पीसती हूं। यह जी मैंने ब्लेंड कर ली है। यह देखे हैं ऐसी हो गया चावल। इसके चोटे। यह दूद में बॉल आना शुरूnova हो गया। अब इसमें ढालती हूं। चावल में सासर चमल अचमल हलाऊं। अब इसमें देखे हम लगफे। रखे अब अव Сबूरेशने को शावल हलाऊं। यह दूब ळूता है। यह जी मैंने सारे चावल और डूदे डाल दीयाँ पिंदमे जावल पकने देते हैं जब जाएंगे यह तोड़ी हो जाएगे फिर फिर पाइनेपल गृैंड करें बारिए और बार ना करना है ठीक है ऐसे मैंने इसको ग्रेंड कर लिया है यह जब गाड़ी हो जएगी तब डालेंगे मैं बताती हूँ आप यह जी बॉइल आ रहे हैं इसके बाद यह इसमें मैंने बनाता था यह लगडी का हमेशा जो भी आप मिठा बनाऊना इसमें लगडी का स्पैचला कि अर दाता है रहा खेट हैं मैंने आपको भी बताद मोद और शोजाएं कि प्रहां पाइनबल दालेंगे रिधे पीडे यूदेंगे और दालेंगे पिसा हुआ गरी आंनारी आखिया गरी की मैंने चौप कर लिए वैसे बड़ओं इसमें डलते नहीं लेकिन मुझे बच् तब से हमें आदत है बीच में बड़ी बहुत अच्छी खीर बनाती थी और मेरे फुट से भी वैसे नहीं बनती इसलिए मैं बनाती नहीं मैं अपने तरीके वाली बनाती हूं चीनी डालती है फिर फिर यसको पैडे पर ढluence दालेगा है अब इसमें चीनी डालती है फिर यह सपाने पिर ही छाजोरल दिलहे ऑनाती इसमें तो देवासे एक पौग चीनी 4-9 भी चीह पेट लगना शुरू हो जएगी आप इसमें पाइनेपल में पाल्प डाल देती हूँ जो मैंसे बनाया था सात में चपमच्छ छाओए हूँ आपको मैं दिखाती हूँ यह जी पाइनेपल मैंने पाल की डाल दी है जो मैंने ब्लेंड कर गखा हूँ है तहां अजीए साथ में दुरूश्री पढ़ते जाएगा बनाते हुए तो और भी अच्छा टेस्ट आएगा और मच्छी मज़े की बनेंगी मैंने खोपड़ा और बनाम डाल दी बीच में इसको चमच को हलाते जाना है बंद मनें डालते भी दिखाया नहीं क्योंकि एक हाथ में मेरा कैमरा और एक हाथ में मैं चमच हला दी हूँ नहीं तो गुट्लियां बन जाती है आप साथ सब चमच हलाते जाएगा अब यह चीटे यह देखें यह देखें यह पाइनेपल के चंक्स नजर आ रहे होंगे मैंने कुछ-कुछ रखे थे तांके मुह में आए तो बैट में आए तो मज़ा है जी तियार होगी गाड़ी होनी यह बबल्स बबल्स बनने चुरू हो जाए ना आप समझे आपकी कलर इसका थोड़ा भी करें और रेसिपी बनाई तो टैकी जगा सलमाश्रफ 051 मेरा कोड है और नहीं तो कमेंट्स में ज़रूर बताईगा आपको कैसी लगी है यह देखें जी फाइनल लुग यह घाड़ी होगी है बबल्स मानने शुरू हो गया बिसको में बंद करती हूँ अब डिशोट कर करेंगे यह देखे मैंने डिशोट कर दिये अब इसके उपर मैं यह ठीका लगांगी यह तियार हो के हो देख तो भी हाँ सही है यह जबना शुरू होगी है अब इसके उपर यह मैं फूट कलर बिगो कर रखा है इसके टीके लगाँगी अला जनल मसीब करें बच्पन से मेरी पुफो बनाती थी वह बर्बर के देती तो कहती थी इसमें टीका लगाओ तो मैं इसमें टीके लगाती थी उजे बड़ा मज़ा आता था और आज फिर मैंने उनकी रवायत काइम रखी है तो मैंने का ये खीर बाटने पर इसको लगाती है ऐसे आप चाहें तो नहीं करती है कि यह जी मैंने पाइनेपल भी कर नीश कर दिये अब इसको मैं रखती हूं हतम दिलाने के लिए आपको बताती हूं कि देखे जी माशाला मैंने चिराग जला के डेकुरेट कर लिया अब इस पर हतम दिलाएंगे और फिर बेंबाटन जी अब मेरा भाई पिंडी इसलामावद गई थी जी टैन जी नाइन मरकस जो सदर भी गई मुझे जंडा नहीं मिला और मैंने छोटे भाई की ड्यूटी लगाई हूए जहां से मर्जी जंडा डून कि लाओ मुझे जंडा चाहिए चाहिए तो बस तुआ किजे का मुझे बनाईगा और अगर मेरे रेसिपी आपको मिलगी तो आप भी बनाईएगा और द्वाओं में मुझे याद रखेगा बस नात तो मैं लगा नहीं सकती वैसे मैं सुन रही थी सोना आया तेसा जगे में गलियां बजार और वह वाला हो जाए चरागा मेरे कर्मी या रसूल आ चलो हो सकता है हमें भी नसीब होजए यह चोटी सी कबूल होजए हुशी मैं तो बहुत हुश हूँ अल्ला सब को हुश रखे सब को तुफीक दे आप सब भी दौाओं में याद रखेगा अपना बहुत जदा हया रखेगा होती है मिलते हैं नेक्स वीडियो में ओके अला को फिस